नमस्कार, मैं Shiva Kumar, कैसे हैं आप? Mainpuri LokSabhaElection से इस बार क्या समाजवादी पार्टी का गणित बिगड़ने वाला है? क्या डिंपल यादव की कुर्सी खतरे में जा सकती है? क्योंकि जिस तरीके से नजारा मैनपुरी में देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी को एक भारी क्षति पहुंचा सकता है। बहुजन समाज पार्टी हो या फिर भाजपा, दोनों ने ही प्लान मैनपुरी से सपा के गढ़ को भेदने का बना लिया है, जिसका सबसे बड़ा फैक्ट है मायावती का वोटिंग से पहले ही प्रत्याशी को बदलना और भाजपा का मोहन यादव को मैनपुरी लाकर चुनाव प्रचार कराना। मतलब अगर एक नजरिए से देखा जाए तो मैनपुरी का चुनाव यादव बनाम बसपा या भाजपा नहीं, बल्कि यादव बनाम यादव होने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से मैनपुरी में मोहन यादव के आते ही दर्जनों यादव प्रधान भाजपा में शामिल हो गए और दूसरा मायावती ने साख प्रत्याशी को हटाकर यादव को प्रत्याशी बना दिया, तो जाहिर सी बात है कि ये समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी डिंपल यादव का ही वोट काटेंगे, ना कि भाजपा प्रत्याशी ठाकुर जयवीर सिंह का। खैर, होगा क्या ये वक्त तय करेगा, लेकिन उससे पहले मैनपुरी सीट के ये आंकड़े जान लो जो शायद इस बार सपा के लिए दिक्कतें पैदा कर सकते हैं। Mainpuri LokSabhaElection पर वर्ष उन्नीस सौ बावन में हुए स्वतंत्र भारत के पहले लोकसभा चुनाव से लेकर वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे तक किसी एक दल का वर्चस्व नहीं रहा था। इस संबंध में सर्वाधिक बार कांग्रेस को यहां से विजय मिली, लेकिन उसे पराजय का स्वाद भी चखना पड़ा। इस सीट पर स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव का प्रभाव तो उनके राजनीतिक उदय के बाद से ही प्रारंभ हो गया था, लेकिन वर्ष उन्नीस सौ बानवे में समाजवादी पार्टी के गठन होने के बाद से यह क्षेत्र सपा के रंग में ऐसा रंगा कि आज तक कोई उस रंग को मिटा ना सका। बता दें, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में मुलायम सिंह यादव पहली बार इस सीट पर लोकसभा चुनाव मैदान में उतरे। मुलायम सिंह की जीत के बाद से लगातार इस सीट पर सपा का ही कब्जा है। वर्ष दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की जबरदस्त लहर के बावजूद भी यहां मुलायम सिंह यादव सांसद बने। वर्ष दो हज़ार बाईस में उनके निधन के बाद हुए उपचुनाव में सपा प्रत्याशी डिंपल यादव ने यहां से जीत दर्ज की। आजादी के बाद से इस सीट पर अभी तक बीस बार चुनाव हुए हैं। इस सीट पर दस बार सपा, कांग्रेस, पांच बार प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, भारतीय लोकदल, जनता पार्टी, सेकुलर जनता पार्टी को एक एक बार जीत मिली, लेकिन भाजपा यहां से पहली बार जीत का इंतजार कर रही है। दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव में मुलायम सिंह यादव कुल पांच लाख चौबीस हजार नौ सौ छब्बीस वोट पाकर विजयी हुए थे। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद Mainpuri LokSabhaElection खाली हो गई तो दो हज़ार बाईस में यहां पर उपचुनाव करा गया, जिसमें सपा से डिंपल यादव और भाजपा से रघुराज सिंह शाक्य चुनावी मैदान में आए। डिंपल यादव ने छह लाख अठारह हजार एक सौ बीस वोटों के बड़े अंतर से जीत हासिल की और परचम लहरा दिया समाजवादी पार्टी का।
वहीं भाजपा प्रत्याशी रघुराज सिंह शाक्य ने तीन लाख उनतीस हजार छह सौ उनसठ वोट हासिल किए थे। इस सीट पर एक और जहां सपा की टिकट पर डिंपल यादव हैं, तो वहीं दूसरी ओर भाजपा ने योगी सरकार के मंत्री जयवीर सिंह को चुनावी मैदान में उतारा है। बसपा ने शिव प्रसाद यादव पर यहां से दांव खेला है। मैनपुरी लोकसभा उत्तर प्रदेश की सीट नंबर 21 है। मैनपुरी सीट के लिए सत्रह लाख छियालीस हजार आठ सौ पचानवे वोटर पंजीकृत हैं। इस संसदीय क्षेत्र में करीब चार दशमलव पच्चीस लाख यादव वोटर हैं, तीन दशमलव पच्चीस लाख अधिक शाक्य हैं, एक दशमलव पचास लाख से अधिक ठाकुर, एक दशमलव बीस लाख ब्राह्मण, इतने ही लोधी वोटर हैं। करीब दो लाख दलित, जिनमें से एक दशमलव पच्चीस लाख जाटव व पचहत्तर हजार कठेरिया लोधी वोटर्स की संख्या एक लाख के आसपास है। बैस और मुस्लिम मतदाता भी करीब एक लाख की संख्या में है। करीब एक लाख कुर्मी मतदाता भी इस क्षेत्र में मौजूद हैं। मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में विधानसभा की पांच सीटें आती हैं। इनमें चार सीटें मैनपुरी, भोगांव, किसनी और करहल जिले में है, जबकि जसवंत नगर सीट इटावा जिले में पड़ती है। मैनपुरी और भोगांव भाजपा के कब्जे वाली सीटें हैं, वहीं अन्य तीन सीटें सपा के काबिज हैं। बसपा ने यादव उम्मीदवार उतारा है। इसके हिसाब से सपा के सामने दो चुनौतियां होंगी। पहला तो ये कि बसपा के शिव प्रसाद यादव सपा के यादव वोट बैंक है, सेंध लगा सकते हैं। दूसरा यह कि बसपा का अपना भी एक मजबूत वोट बैंक है, इनमें खासकर दलित और निचला तबका आता है, जो हमेशा से मायावती के साथ जुड़ा हुआ है। सपा प्रत्याशी शिव प्रसाद जीत नहीं पाए तो सपा के लिए वोट कटवा जरूर साबित हो सकते हैं। भाई मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद हुए उपचुनाव में डिंपल की जीत के पीछे सहानुभूत बड़ा फैक्टर था। इधर भाजपा को यह भरोसा है कि जैसे विधानसभा चुनाव में मैनपुरी में सेंध लगाई, उसके प्रभाव में लोकसभा चुनाव में नतीजे भी बदलेंगे और वो कमल खिलाने में सफलता हासिल कर पाएगी। लेकिन होगा क्या, ये वक्त तय करेगा। तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा और देखते रहिएगा लगातार the Shiva Kumar. नमस्कार।